लोग ये अनुमान लगा रहे हैं, अब लोग ये आशंका जताने लगे हैं कि कहीं ऐसा ना हो महाराष्ट्र विकास अघाड़ी की जो गाड़ी है वो अभी फंसी है, आगे जाके पलट ना जाए। इस तरह की चर्चाएं हो रही हैं। महाराष्ट्र विधानसभा चुनावों की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। राज्य विधानसभा की 288 सीटों के लिए 20 नवंबर को मतदान होना है, पोलिंग होनी है। और क्योंकि मतदान एक ही चरण में होना है तो उस हिसाब से अगर आज से कैलकुलेट करें, आज की तारीख से हम गणना करते हैं, कैलकुलेट करते हैं, तो मतदान में एक महीने से भी कम का समय रह चुका है। यानी एक महीने से भी कम समय है जब महाराष्ट्र की जनता अपने वोट से ये तय कर देगी कि महाराष्ट्र का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा, महाराष्ट्र की अगली सरकार किसकी होगी। जनता तो अपना लगभग लगभग ऐसा अनुमान है कि मन बना चुकी है उसे क्या करना है, लेकिन राजनीतिक पार्टियां जो हैं वो अब तक तैयार नहीं है। खासकर महाविकास अघाड़ी जो है वो उसकी गाड़ी जो है पूरी तरह से फंसी हुई है, क्योंकि महा महाराष्ट्र विकास अघाड़ी में जो तीन पॉलिटिकल पार्टियां हैं, congress, uddhav Thackeray की shivsena और sharad pawar की एनसीपी, ये तीनों पार्टियां मिलकर अब तक ये तय नहीं कर पाई हैं कि इनका सीट शेयरिंग का फॉर्मूला क्या होगा, कौन सी पार्टी कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगी, इनका मुख्यमंत्री कौन होगा, नेतृत्व कौन हो कौन करेगा। ऐसे तमाम सवाल हैं जिन पर महाराष्ट्र विकास अघाड़ी की जो गाड़ी है वो फंसी हुई है और इस बुरी तरह से फंसी हुई है कि अब लोग ये आकलन करने लगे हैं, अब लोग ये अनुमान लगा रहे हैं, अब लोग ये आशंका जताने लगे हैं कि कहीं ऐसा ना हो महाराष्ट्र विकास अघाड़ी की जो गाड़ी है वो अभी फंसी है, आगे जाके पलट ना जाए। इस तरह की चर्चाएं हो रही हैं और इस तरह की चर्चाएं इसलिए हो रही हैं क्योंकि एक तरफ अगर आप bjp को देखते हैं तो bjp ने अब तक निन्यानवे सीटों पर अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। सोचिए, निन्यानवे सीटों पर bjp करीब करीब अनुमान है कि bjp डेढ़ सौ के आसपास सीटों पर लड़ेगी। कुछ सीटें हैं जिस पर उनकी सहयोगी पार्टियों से बात चल रही है, सहयोगी पार्टियां जो है अपने उम्मीदवार तय कर रही हैं, लेकिन bjp ने निन्यानवे सीटों पर अपने उम्मीदवार तय कर दिए हैं। अस्सी वो सिटिंग विधायक हैं, बाकी सीटों पर नए लोगों को टिकट दिया है। तो bjp तो निन्यानवे सीटों पर तय भी कर चुकी है, नाम भी घोषित कर चुकी है और वो लोग जिन लोगों के नाम घोषित हुए वो अपने अपने चुनाव क्षेत्र में उतरकर अपना अपना प्रचार उन्होंने शुरू कर दिया। लेकिन दूसरी तरफ महाराष्ट्र विकास अघाड़ी की अगर बात करें तो ये जो गठबंधन है बुरी तरह से फंसा हुआ है। इस बुरी तरह से फंसा हुआ है कि दोनों तरफ से जो बयान जो है दिए जा रहे हैं, खास करके अगर मैं uddhav Thackeray की shivsena और congress की बात करूं तो दोनों तरफ से जो बयानबाजी चल रही है, दोनों तरफ से जो खींचातानी चल रही है, दोनों तरफ से जो खबरें आ रही हैं और जो अफवाहें उड़ रही हैं वो बहुत ही डराने वाली हैं। महाराष्ट्र विकास अघाड़ी के समर्थकों के लिए डराने वाली है, चौंकाने वाली है। और फिर कह रहा हूं कि महाराष्ट्र विकास अघाड़ी की गाड़ी जो है फंसी हुई है और आशंका यह है कि ये गाड़ी कहीं पलट ना जाए। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये गाड़ी इस इस हद तक जो है तनातनी चल रही है कि ये गाड़ी जो है वो हो सकता है कि चुनाव से पहले ही पलट जाए, लेकिन इतना तय है अगर चुनाव के पहले महाराष्ट्र विकास आघाड़ी की गाड़ी नहीं पलटी तो चुनाव के बाद तो इसका पलटना लगभग लगभग तय है। देखिए, दरअसल इस महाराष्ट्र विकास अघाड़ी की समस्या, प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि ये पूरा जो गठबंधन है इसका कोई वैचारिक आधार नहीं है। इस गठबंधन में आप जानते हैं ये सिर्फ bjp को महाराष्ट्र की सत्ता से बाहर रखने के लिए गठबंधन बना था। 2019 में जब bjp और shivsena मिलकर चुनाव लड़े थे, दोनों को पूर्ण बहुमत मिला था, लेकिन उसके बाद जो uddhav Thackeray हैं वो इस बात पर अड़ गए कि जो मुख्यमंत्री है वो shivsena का होगा। हालांकि उनकी पार्टी छोटी थी, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने कहा कि हमारा ही मुख्यमंत्री बनेगा। और उसके बाद बात इतनी फंस गई कि shivsena और bjp के जो बरसों पुराने संबंध थे वो टूट गए। और उसके बाद bjp को सत्ता में आने से रोकने के लिए shivsena के जो uddhav Thackeray थे वो उन्होंने जाकर congress से और एनसीपी के sharad pawar से उन्होंने हाथ मिला लिया और उसके बाद uddhav Thackeray राज्य के मुख्यमंत्री बन गए। अब मैंने कहा ये, ये जो पूरा गठबंधन था इसका कोई वैचारिक आधार नहीं था, लेकिन ये गठबंधन सिर्फ bjp को रोकने के लिए और uddhav Thackeray को मुख्यमंत्री बनाने के लिए बन गया। बाकी पार्टियों ने भी उस वक्त uddhav Thackeray को, अगर congress की बात करूं या sharad pawar की बात करूं, उन्होंने uddhav Thackeray को इसलिए इसलिए स्वीकार कर लिया मुख्यमंत्री के तौर पर क्योंकि वो चाहते थे कि bjp सत्ता में ना आने पाए और उन्होंने एक फॉर्मूला बनाया। लेकिन उसके बाद की कहानी आप अच्छी तरह से जानते हैं कि किस तरह से uddhav Thackeray ने जब अपने अपनी वैचारिक जो उनका आधार था, जब उससे उन्होंने जो है लगातार बार बार जब जो अपनी उनकी वैचारिक पृष्ठभूमि थी, बाला साहब ठाकरे की जो पूरी सोच थी, जब उसके साथ उन्होंने जो है कॉम्प्रोमाइज़ करना शुरू किया तो उसके बाद shivsena टूट गई और shivsena टूटी और uddhav Thackeray की कुर्सी चली गई, मुख्यमंत्री की कुर्सी चली गई, उनकी सरकार चली गई। लेकिन अब समस्या क्या आ रही है, क्योंकि अब दिक्कत यह है कि uddhav Thackeray खुद को महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री, वो पूर्व मुख्यमंत्री हैं, लेकिन वो मानकर बैठे हैं कि वो इस गठबंधन में है तो गठबंधन उनको मुख्यमंत्री के रूप में स्वीकार करेगा, मुख्यमंत्री के रूप में प्रोजेक्ट करेगा, क्योंकि उन्होंने मुख्यमंत्री की कुर्सी के लिए ही bjp के साथ विश्वासघात किया था। लेकिन आज uddhav Thackeray की स्थिति ऐसी हो गई है कि ना तो congress उनको मुख्यमंत्री के तौर पर प्रोजेक्ट करने के लिए तैयार है, ना जो है sharad pawar उनको मुख्यमंत्री के तौर पर प्रोजेक्ट करने के लिए तैयार हैं। तो पहले तो इन्होंने, sharad pawar ने साफ कह दिया कि जो महाविकास अघाड़ी है उसका कोई भी चेहरा मुख्यमंत्री के तौर पर हम नहीं प्रोजेक्ट करेंगे। तो uddhav Thackeray को पहला धक्का ये लगा, जो गठबंधन है, गठबंधन में पहली दरार ये पड़ी कि ये uddhav Thackeray और उनकी पूरी पार्टी कह रही थी कि uddhav Thackeray को मुख्यमंत्री के तौर पर प्रोजेक्ट किया जाए, ढाई साल उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन ना तो congress, राहुल गांधी, ना congress और ना जो है sharad pawar और एनसीपी uddhav Thackeray को अगला मुख्यमंत्री स्वीकार करने के लिए तैयार है। उन्होंने इसलिए उन्होंने मुख्यमंत्री का जो पूरा मामला था, वो जो चैप्टर था, उस चैप्टर को क्लोज कर दिया, बोला चुनाव हो जाए उसके बाद देखेंगे। लेकिन उसके बाद दूसरी समस्या शुरू हुई कि कौन सी पार्टी सबसे ज्यादा सीटों पर लड़ेगी। अब फिर कह रहा हूं कि इसमें अगर shivsena की बात करें, shivsena जो है, अगर इन तमाम पार्टियों की अगर तुलना करें, इन तीन पार्टियों की मैं बात कर रहा हूं जिसमें shivsena uddhav Thackeray है, जिसमें congress है और जिसमें जो है एनसीपी है। इन तीनों पार्टियों में uddhav Thackeray shivsena लगातार ये कह रहे हैं कि हम सबसे बड़ी पार्टी हैं, हमें सबसे ज़्यादा सीटें मिलनी चाहिए। लेकिन congress जो है लोकसभा चुनाव में तेरह लोकसभा सीटें जीती थी। congress कह रही है हम सबसे बड़ी पार्टी हैं और congress इस बार जो है महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है। दूसरी तरफ sharad pawar हालांकि समझौता करने के मूड में, ऐसा लगता है कि sharad pawar की पार्टी अस्सी से नब्बे सीटों पर राजी हो जाएगी, क्योंकि sharad pawar की बहुत ज़्यादा इस वक्त महत्वाकांक्षाएं उस तरह से नहीं दिख रही हैं। हालांकि उन्होंने मुख्यमंत्री के तौर पर अपनी पार्टी के एक नेता का नाम उछाला है, लेकिन उनकी महत्वाकांक्षा इस तरह की नहीं दिख रही है कि वो सीटें सीटों पर सीट की जो जो गठबंधन की सीटें उसमें कितनी सीटों पर लड़ेंगे उसके लिए वो कोई दाव पेच खेले। लेकिन congress और uddhav Thackeray की जो shivsena उसमें बुरी तरह से जो है उसमें जो है वो दरारें पड़ गई हैं और उनके बीच जो है बुरी तरह से सीटों के सीट शेयरिंग के फॉर्मूले को लेकर वो जो है दोनों के बीच लगभग लगभग जो जो चल रहा है वो अपने आप में किसी झगड़े से कम नहीं है। अब बात विवाद से आगे निकल चुकी है और एक झगड़े तक पहुंच गई है। ये झगड़ा इस हद तक बढ़ चुका है कि खबरें ये भी आ रही हैं कि uddhav Thackeray ने अपना एक प्लान बी भी तैयार कर लिया। उनका प्लान बी ये है कि अगर congress जो है उनको कम सीटें देगी और congress अगर उनकी दावेदारी को नहीं स्वीकार करेगी तो वो महाराष्ट्र की सभी सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेंगे। इसकी भी अंदर खाने खबरें चल रही हैं कि shivsena ने जो यूबीटी है उसने इस बात की तैयारी कर ली है। ये कितनी सच है नहीं कह सकते हम, लेकिन इस तरह की खबरें आ रही हैं। और खबरें तो यहाँ तक भी आ रही हैं कि uddhav Thackeray के जो करीबी हैं sanjay raut, sanjay raut ने अमित शाह से मुलाकात करी है और दूसरी तरफ जो है खुद uddhav Thackeray की देवेंद्र फडणवीस से मुलाकातें हुई हैं। हालांकि तमाम चीज़ें इनमें कितनी खबरें सही हैं कितनी अफवाहें कह नहीं सकते, लेकिन ये अफवाह उड़ रही है तो इसके पीछे एक बड़ा आधार है। और आधार दरअसल ये है क्योंकि जिस तरह के बयान लगातार आ रहे हैं, पहले आपको अच्छी तरह से मालूम है sanjay raut ने congress पर हमला किया था और congress के जो प्रदेश के अध्यक्ष हैं nana patole, nana patole के लेकर कह दिया कि इनकी कोई हैसियत नहीं है, हम इनसे क्या बात करें, हम दिल्ली में जो हमें बात करनी है सीट शेयरिंग को लेकर हम दिल्ली में बात करेंगे क्योंकि congress में हाई कमान ही सब कुछ होता है, ये जो प्रदेश के नेता है उनकी कोई हैसियत नहीं है। उन्होंने इस तरह का बयान दिया। दूसरी तरफ जो है nana patole ने भी पलटवार किया, उन्होंने कहा कि sanjay raut को जिससे जहां करना है बात कर ले, लेकिन फैसला हम ही करेंगे। तो दोनों तरफ से जिस तरह के तलखी भरे बयान आ रहे हैं उसको देखकर साफ लग रहा है कि मामला किस हद तक खिंच चुका है, किस हद तक आगे बढ़ चुका है। इस बीच एक और डेवलपमेंट हुआ, आपने देखा होगा priyanka Chaturvedi जो congress जो जो shivsena की एक बड़ी नेता हैं, राज्यसभा की सांसद हैं, प्रमुख प्रवक्ता हैं shivsena uddhav Thackeray की पार्टी की, उन्होंने बाकायदा जो है एक पॉडकास्ट के अंदर जब उनसे ये सवाल पूछा गया कि उनका फेवरेट नेता कौन है, तो उन्होंने और किसी का नहीं, उन्होंने सीधा सीधा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नाम लिया। अब सोचिए कि priyanka Chaturvedi हर हर प्लेटफॉर्म पर जो हैं वो bjp के खिलाफ, नरेंद्र मोदी के खिलाफ जो है जहर उगलती हैं। सोशल मीडिया पर आए दिन जो है bjp के खिलाफ लिखती हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ लिखती हैं, उनका मजाक उड़ाती हैं। लेकिन अब वो पॉडकास्ट में जब उनसे पूछा कि उनका फेवरेट फेवरेट नेता कौन है, तो पहले तो priyanka Chaturvedi ने फेवरेट फेवरेट करके उन्होंने कुछ करा। जब उनसे पूछा कि नहीं आज के दौर में सबसे इंपॉर्टेंट नेता, तब उन्होंने सीधा छूटते ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नाम लिया, कहा कि जिस तरह से वो लगातार तीन बार जीते, जिस तरह से उनको हर वर्ग का समर्थन मिलता है, और वो उस हिसाब से नरेंद्र मोदी आज के दौर के सबसे बड़े नेता हैं। आप सोचिए, priyanka Chaturvedi खुद congress से आई हुई हैं, उन्होंने राहुल गांधी का नाम नहीं लिया, उन्होंने uddhav Thackeray का नाम नहीं लिया, उन्होंने और किसी का नाम नहीं लिया, उन्होंने सीधा सीधा नरेंद्र मोदी का नाम लिया। क्या ये ये एक महज संयोग था कि उनके मुंह से निकल गया, या उनकी कोई सोची समझी रणनीति है, या इसके पीछे कोई जो है उनका मन पलट रहा है? इस तरह की चर्चा सोशल मीडिया पर जोरदार तरीके से चल रही है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ, ये जो तमाम चीज़ें चल रही हैं, ये जो है महा महा महाविकास अघाड़ी के बीच किस तरह जिस तरह के बयान आ रहा है, उसको देख करके लोग अटकल लगा लगा रहे हैं कि कुछ ना कुछ अंदर खाने जो है गड़बड़ चल रहा है। और अगर सीट शेयरिंग का कोई फॉर्मूला जो है, अगर वो सर्वमान्य फॉर्मूला नहीं निकला, तो फिर जो है इस गठबंधन का टूटना लगभग लगभग तय है। ये टूटेगा कब? सिर्फ यही बात हो सकती है कि चुनाव के पहले टूटेगा, चुनाव तक एक रह के लड़ेंगे, चुनाव में एक दूसरे को हराने की कोशिश करेंगे, चुनाव के बीच टूटेगा या चुनाव के बाद टूटेगा। लेकिन इतना तय लग रहा है कि ये गठबंधन अब ज्यादा दिन चलेगा नहीं। जब मैं कह रहा हूं कि ये गठबंधन ज्यादा दिन चलेगा नहीं और चुनाव तक चल गया तो चुनाव के बाद टूट सकता है, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? इसके पीछे स्पष्ट आधार है, इस आधार को समझिए। इस गठबंधन में दो चीजों को लेकर जो है बहुत जबरदस्त टसल चल रही है। पहला मसला सीट शेयरिंग को है, हमें नहीं पता सीट शेयरिंग को लेकर क्या होगा, किसी फॉर्मूले पर पहुंचेंगे नहीं पहुंचेंगे। और सीट शेयरिंग में सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि congress सबसे ज्यादा सीटों पर लड़ेगी या shivsena uddhav Thackeray सबसे ज्यादा सीटों पर लड़ेगी, क्योंकि मुख्य जो जो झगड़ा है, मुख्य जो खींचतान है, इसी बात को लेकर है कि कौन सबसे बड़ी पार्टी होगी। जो ज्यादा बड़ी बड़ी पार्टी के तौर पर चुनाव लड़ेगी उस पार्टी के मुख्यमंत्री पद के लिए उसकी उसकी जो दावेदारी बढ़ जाएगी। तो ये सिर्फ इतना नहीं है कि सीट शेयरिंग, बल्कि सीधा सीधा मुख्यमंत्री की कुर्सी जो है और मुख्यमंत्री का जो दावा वो इससे जुड़ा हुआ है। अब फर्ज कीजिए कि congress अगर shivsena को उसकी जो है जितनी सीटें वो चाहती है उसको नहीं मिलती, और उसके बावजूद जो है shivsena मजबूरी में इस गठबंधन में रहकर चुनाव लड़ लेगी, लेकिन क्या चुनाव नतीजे आने के बाद क्या shivsena उसके बावजूद भी क्या गठबंधन में रहेगी? इसको लेकर जाहिर सी बात है कि सवाल उठने लगे हैं, क्योंकि uddhav Thackeray तो उन्होंने अपने अपने सहयोगी bjp को इसीलिए छोड़ा था क्योंकि उनको मुख्यमंत्री की कुर्सी चाहिए थी। और क्या congress आज तक भी जो है मुख्यमंत्री की कुर्सी देने के लिए तैयार नहीं है, जबकि shivsena के नेता रोज बार बार ये कह रहे हैं कि इस चुनाव में जो उनका चेहरा है, मुख्यमंत्री का जो चेहरा है, और जो चुनाव के बाद मुख्यमंत्री बनेंगे वो और कोई नहीं बल्कि uddhav Thackeray बनेंगे। लेकिन congress और sharad pawar इस बात को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। तो एक तरफ सीट शेयरिंग की बात है, दूसरी तरफ मुख्यमंत्री का का उम्मीदवार दावेदार है। तो इन दोनों मसलों पर जो है congress और shivsena uddhav Thackeray में भयंकर टसल है। और ये टसल चुनाव में तो अपना रंग दिखाएगी, लेकिन चुनाव के बाद भी इस ये टसल जो है वो जारी रहेगी। और इसीलिए ये एक बड़ा खतरा है कि ये जो है गठबंधन कितने दिन आगे चलेगा, कितने दिन ये गठबंधन टिक पाएगा। तो कुल मिलाकर अब जबकि महाराष्ट्र के चुनाव में एक महीने से भी कम का समय रह गया, इतना ही कह सकता हूं कि इस वक्त महाविकास अघाड़ी की जो गाड़ी है वो फंसी हुई है, उनकी आघाड़ी की गाड़ी जो है फंसी है। लेकिन आशंका इस बात की है, आज फंसी है देर सवेर इस गाड़ी का उलटना पलटना तय लग रहा है। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।